हमारा ये जो रेल एस्टेट सेक्टर है ये बिलकुल अन्रेगुलेटर सा सेक्टर रहा है जिसमें की जो भी चाहे वो जमीन खरीद के मकान बनाना शुरू कर सकता है बेच सकता है उसकी अडविटिस्मेंट कर सकता है इसके अलावा कोई भी रेल एस्टेट का ब्रोकर या एजेंट बन सकता है तो इस सेक्टर में फिलहाल कोई इंट्री बेरियर्यस नहीं है कोई बिहेवियर के नॉम्स नहीं है सेलिंग के, मार्केटिंग के या फिर ग्रिवन्स के जो रेड्रेसल होते हैं उसके भी नॉम्स कोई पक्के नहीं है हमें सिविल प्रोसीजर के पूँ जाना पड़ता है तो रियल एस्टेट रेगुलेशन जो है ये एक तरीके से इस सेक्टर को बिहेवियरल नॉम्स में, स्टैंडर्स में बानने की एक प्रक्रिया है, प्रोसेस है तो real estate Regulator को अगर बिल कुल रिएुलेशन को शार्ट में समझें तो वो है कि इस सेक्टर का जो बिल कुल ही चिन भीन सा रूप था उसको एकठखा करके ऊसको एक रिएुलेशन में नौम में बाजने की एक प्रोससे ढाले के अनुन साथ प्ट्राप और यह यह जिसलने के तरहूटा लोग उसाना जाय विजो गलार की कि अच्छाप्टी लॉट इंटर्पण रॉट विजिक में इस एक इंटर्टाफ लोगे इंटर्प्राप लोगेंटिवे इंट इंटर्ट्रप लिट्वेट, लट्वेट for the contractual obligation which is founded in that Build-A-Buy agreement. As he said earlier, there was no regulation whatsoever in this industry, Pan-India, wherever people wanted to announce a project, start a project, allocation of funds, answerability towards prospective house buyers, it was completely unaccounted for. This is the first time that there is a dedicated law which aims at अर्फे किभ्वार्टी फिराति वीर चैन्ट अवेल इस तृट पर्स परसंवाल जीज नियू तर्ट परसंवाइन इस अच्टे अपर। अप्रिवार अर्डिवेश जैसल्सुं के जिए एफ ऐसे पूजेश्य प्रडिवेश्टी है इस्टिवेश्टी इस ऐसे यंजी नहीं एडंखरे बेलोपिश्टे 실파र अब बशल्रों को फट्रेवर्पारी छिख गए, आफöstना के यढवार्पसिंग. अिनल्स भंके खवाध्यब प्रेशनी मेंहु फजाहरे से विज जुज और जुज विच्टे खाय। एफिज अठा हैं। आपर जुज जी उड़ आबीज़ विच्टेट प्रॉड़ कोषब लाइव और हैं। जुज वर बॉट जुज सिज जुज इन्मेरीन आप फ़्रेप टे ऑटिक्लि इन जारे रॉटिय। अफ्र लॉटी बिलाटी विलाटी एकार्स तरफ विलाटी आप अपस्ट रांस्पराइटी आपे अवर्टी इस प्लिटी आप टान।